नमस्कार दोस्तों, हम लोग बढ़ते हैं हिंदी के आगे की सिरीज में, जिसमें आज हम लोग चर्चा करेंगे शब्द रचना अर्थ और वाक्य रचना की और उसमें भी स्पेशली उपसर्ग और प्रत्य की पहला देखते हैं सदाचार में उपसर्ग है सत अत्युक्त में उपसर्ग है अधि समादर्व सनरचन में उपसर्ग है सम इसके बाद अगला है प्रत्यूपकार प्रतिदिन प्रत्यूपदेश में कौन से उपसर्ग है तो प्रति उपसर्ग है अध्यच्वा अधिस्ठाता मे उपसर्ग है अधि निम लिखे शब्दों में उपसर्ग पहचानिये अभ्यास अभिमुक इनमें अभी उपसर्ग है नी परिउन उपसर्ग से समंदित शब्द पहचानिये निबंध परिजन 39 अति उपसर्ग का अर्थ है अधिक या बाहुले खंडहा लुटेरा शब्द में कौन सा प्रत्य है हर और एरा जो प्रत्य धातूं के अंत में लगते हैं वो प्रत्य है क्रत्य प्रत्य जो प्रत्य संग्या सर्वनाम वा विशेशन से जुड़कर नया शब्द बनाते हैं वो प्रत्य है तद्वित प्रत्य इसके बाद है निमलिखित में से कौन सा सब्द अर्बी फार्सी उपसर्ग योग्त नहीं है समवाई हिंदी उपसर्ग योग्त शब्द नहीं है उपुमा संस्कृत उपसर्ग योग्त शब्द नहीं है लाचार निम लिखित में से कौन सा शब्द हिंदी उपसर की योग्ट है कपूत छलिया पठनी वा कहानी में कौन सा प्रत्य नहीं थै या छलिया में या पठनी में य और कहानी में आनी चर्मकार प्रभाकर में कौन सा प्रत्य नहीं थै कार और कर खिलाडी गमनी शब्द में कौन सा प्रत्य प्रत्य है आडी और ई गाने वाला लगुत्तर शब्द में कौन सा प्रत्य है वाला और तर ई प्रत्य के शब्द में नहीं है रंगीला तेली माली और अलबेली इन सब में ई प्रत्य है संस्कार शब्द में किस उपसर का प्रियोग हुआ है सम रेलगाड़ी शब्द है संकर क्रदंत प्रत्य किन शब्दों के साथ जुड़ते है क्रिया के साथ वे अविकारी शब्द जो दो शब्दों वाक्यों और वाक के खंडों को जोड़ते है क्रिया अलमारी किस विदेशी भासा का शब्द है पुर्टगाली भासा का शब्द है पांडो शब्द में कैसा प्रत्य है तद्धूत प्रत्य है रिक्षा शब्द में किस भासा का है रिक्षा शब्द जापानी है निमनांकित में योगरूड शब्द है योगरूड शब्द है पंक निम्लिखित में से किस शब्द में उपसर्ग है पराजय में आलपिन और गमला किस विदेशी भासा के शब्द है पुर्टगाली इसके लावा वकील किस भाषा का शब्द है अर्बी का संकर शब्द है दो भाषाओं के शब्दों से मिलकर बना शब्द जिन दो शब्दों के विद्पत्ति का पता नहीं चलता उन्हें कहा जाता है देशज निम्न शब्द युग्मों में से कौन सा असंगत है कार्टू संगरेजी योगरूर शब्द कौन से है दशानन लौक एक शब्द में प्रत्य है एक सूची का मिलान करना है तो पहला खचाखच देशज शब्द है मुर्ली धर योगरूर शब्द है टिकट घर संकर शब्द है सांप तदभो शब्द है रचना के अधार पर वाग के भेद हैं तीन अविधा शब्द में शक्तियों में वाज चार्थ प्रकट होता है दो भिन भाजाओं के मेल से बना शब्द संकर कहलाता है अगला निमलिकित में से योगरूर शब्द चुनिए चकरपाण योगरूर सब्द है गोडशवार सब्द में से क्या है योगीक रूड है योगीक शब्द है गोडशवार अजायब घर है संकर शब्द वर्णों के उस समुंग को जिससे कोई निश्यत अर्थ निकलता हो कहा जाता है शब्द सूत शब्द को इस्त्रिवाचक बनाने के लिए कि इस प्रत्य का प्रियोग होगा इप्रत्य का लेखक शब्द के अंत में कौन सा प्रत्य लगा हुआ है अख, अभिशाप शब्द में उपसर्ग चुनिये अभी, तो साहः शब्द का उपसर्ग चुनिये, दोस, सज आवट शब्द का प्रते, बताइए, आवट, धा तुम्हें प्रते जोडने से बने शब्द कहलाते हैं, क्रदंत निम्नांकित में से किस शब्द का निर्माण उपसर्ग से नहीं हुआ है तो इसका आंसर कुछ क्लियर नहीं है इसको आप लोग देश लेना या इसको काट दीजिए अगला बढ़ते हैं निम्लिखित में से प्रत्य योग्त शब्द नहीं है अंकुर निम्लिखित में से प्रत्य योग्त शब्द नहीं है सादर एक उपसर के प्रयोग से बना शब्द है अवा एतनिक किसी के सामने मेरी आदत नहीं है हाथ फैलाना वाक में प्रयोग शब्द को खहते हैं पद बोलो कोई सुन लेगा वाकि में रिकत तस्थानों पर आएगा धीरे दीरे बोलो कोई सुन लेगा वाके में शब्दों का करम निर्धारित होता है पद करम से उध्देश और विध्य, किसके अंग है वाकि के तंदुलकर ने एक और में 5-6 की लगाए इस वाकि में उध्देश है तिंदुलकर वहां मोहन के अलावा कोई नहीं था वाक्य में रिक्त स्थानों पर प्रयुक्त होगा अलावा हमें सफलता मिलने तक प्रयास करना चाहिए संबंद बोधक अब शलमा घर जाती है वाक्य है मेरा मित राकेश बहुत अच्छा चेत्रकार है इस वाक्य में विभेद है बहुत अच्छा शब्द होते हैं धोनियों के मेल से बने सार्थक वण समदाय शब्द भासा की कैसे ही काई है स्वत्न त्रेवन सार्थक ही काई है निश्चित अर्थ को प्रकट करने वाले वण समू को क्या करते हैं शब्द सामाने तह शब्द के कितने प्रकार होते हैं दो बनावट के अधार पर शब्दों के कितने भेद होते हैं तीन उत्पत्य के अधार पर शब्दों के भेद संग्या भेद नहीं है संग्या आगत शब्द से सम्मन्दित है विदेशी शब्द शब्दांस कितनी प्रकार के होते हैं दो रचना के आधार पर रोड़ शब्द नहीं है विज्ञान योग रोड़ शब्दों की पहचान करें मुह विकल्प में दिये हुए शब्दों मेंसे कि शब्द का तदभवी करण नहीं हुआ है हुआ सिपिटल कौन सा शब्द अरबी नहीं है कमीना कौन सा शब्द फार्सी नहीं है हक तुरकी शब्द नहीं है अजब शब्द सक्त के प्रकार नहीं है तत्सम चार विकारी शब्द से सम्मन्दित भेद नहीं है समुच्चे वोधक जिन शब्दों कोई बदलाओं नहीं आता हुआ है आ विकारी शब्द निमलिकित में से पुनरुक्त दूरुक्त शब्द कौन सा है साथ साथ तो ये था हिंदी का तद्बो तत्सम और शब्द रचना वाग के अर्थ वाग के रचना इसको आप लोग ट्यार करते रहें आगे इसी तरह से मैं पर दे कुछ क्वेस्चन्स लाता रहूँगा तो इसमें इतना ही धन्यवाद